Hi everyone, welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे यूट्यूब चैनल MBA Pathshala पे आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोगों ने एक सीरीज की स्टार्टिंग की हुई है। अपने इस सीरीज में हम लोग cat 2022 में जितने भी क्वेश्चंस आए थे, टोटल 66 क्वेश्चंस आए थे, तो वो सारे के सारे के क्वेश्चंस हम लोग टॉपिक वाइज कवर कर रहे हैं। तो अभी तक हम लोगों ने रेशियो टॉपिक कवर कर लिया है, परसेंटेजेस टॉपिक कवर कर लिया है, और अब हम लोग average mixture alligation का एक वीडियो ऑलरेडी जा चुका है, तो ये सेकंड वीडियो आप लोगों के सामने है, ठीक है। तो देखते हैं जरा इसमें हम लोग कौन-कौन से क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो टॉपिक average mixture alligation है, एंड मैं आप लोगों को बता दूं ये हमारा ऑफिशियल Telegram Channel है, आप लोग इसको जरूर ज्वाइन कर लेना क्योंकि सारे के सारे अपडेट्स आप लोगों को यहीं पर मिलने वाले हैं इसी Telegram Channel पर, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर ये रहा और देखेंगे इस क्वेश्चन को कैसे होगा, ठीक है। आप लोगों को जब एवरेज पढ़ाया गया था, ठीक है, या आपने कहीं पर भी अगर एवरेज पढ़ा है तो आप लोगों ने ये कॉन्सेप्ट जरूर पढ़ा होगा कि जो हमारे पास एपी होती है, जो हमारे पास arithmetic progression होता है, arithmetic progression में जो हमारा एवरेज होता है, कोई भी दुनिया में कोई भी एपी हो, कोई भी एपी हो दुनिया में, ठीक है, एपी के केस में जो हमारा एवरेज होता है ना, हमेशा ध्यान रखना, एपी के केस में जो हमारा एवरेज होता है वो होता है first term plus last term by two. In case of AP our average is nothing first term plus last term by two. तो यहां पर हमें क्या बोला जा रहा है जरा देखते हैं। Average of all three digit terms in an AP, ये एपी है एक, इसमें किसका एवरेज बताना है हमें, ऑल थ्री डिजिट टर्म्स। तो यहां पर अगर मैं इस एपी को देख पा रहा हूं तो 38 फर्स्ट टर्म है, फिर 55 सेकंड टर्म है, 72 नेक्स्ट टर्म है, उसके बाद हमें नहीं पता ये पूरा एपी चल रहा होगा। इस एपी में चलते चलते बहुत सारे थ्री डिजिट टर्म्स आएंगे, उन थ्री डिजिट टर्म्स का एवरेज क्या होगा मुझसे वो पूछा जा रहा है। अगर आपको ये पता था ना कि यार किसी भी एपी में, अगर आपको ये पता है कि यार किसी भी एपी में जो हमारा एवरेज होता है वो क्या होता है, first term plus last term by two, अगर आपको इतना पता था ना तो आप इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते थे, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, ठीक है। यहां पर अगर मैं देख पा रहा हूं गाइस, थोड़ा सा ध्यान से देखना जरा, ठीक है। अगर मैं यहां पर देख पा रहा हूं मेरा फर्स्ट टर्म कितना है, 38 है, सेकंड टर्म कितना है, 55 है, और थर्ड टर्म कितना है, 72 है। So what is the common difference, यहां पर कॉमन डिफरेंस कितना आने लग रहा है, 17 आने लग रहा है। कॉमन डिफरेंस कितना है, 17, ठीक है। कॉमन डिफरेंस कितना है, 17। आप लोगों को मैं एक अमेजिंग तरीका सिखाने वाला हूं इन इसको ब्रेक करने का, ठीक है। इन सारे नंबर्स को ना, इन सारे नंबर्स को आप 17 की फॉर्म में लिख सकते हो। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं, ये जो 34, 38 है ना, 38 को आप बोल सकते हो 17 इंटू टू प्लस फोर, बोल सकते हो ना, 17 इंटू टू प्लस फोर। 55 को आप बोल सकते हो 17 इंटू थ्री प्लस फोर।
ये सारे के सारे नंबर 17 की टेबल से 4 ज्यादा हैं। 34 प्लस 4, 17 थ्री 51 प्लस 4, 68 प्लस 4, 72, 17 फोर 68 होता है। तो पहला 3 डिजिट नंबर ऐसा कौन सा है जो हमारे पास 17 की टेबल में आता है? पहला 3 डिजिट नंबर तो वो है 17 इंटू 6। 17 इंटू 6 कितना होता है? 102 होता है। बट ये सारे के सारे नंबर 17 की टेबल से 4 ज्यादा है ना, ये भी प्लस 4 है, 34 प्लस 4, 51 प्लस 4, 72 प्लस 4। तो इसी एपी में हमारे पास जो पहला 3 डिजिट नंबर आएगा ना, वो आएगा 106, जो कि कैसा नंबर है? 3 डिजिट नंबर है। आप बोलोगे सर आप 3 डिजिट नंबर के पीछे क्यों पड़े हुए हो? क्योंकि भाई मुझे 3 डिजिट नंबर्स का ही तो एवरेज निकालना है ना। तो this is the first 3 digit number of this AP, this is the first 3 digit number of this AP. इसी एपी का लास्ट 3 डिजिट नंबर मुझे बताना है, इसी एपी का लास्ट 3 डिजिट नंबर। अब मुझे पता है यार लास्ट 3 डिजिट नंबर कैसे निकलेगा। देखो अगर मैं ट्रिपल नाइन को, अगर मैं ट्रिपल नाइन को 17 से डिवाइड करता हूं तो 17 फाइव से कितना होता है? 85 होता है। 17 फाइव से कितना होता है? 85। तो इनका डिफरेंस कितना आने लग रहा है? 14 आने लग रहा है, 9 आने लग रहा है, है ना। 17 एट से कितना होता है? 136 होता है। 9 में 6 गया 3, 4 में 3 गया 1, हमारा रिमाइंडर आने लग रहा है 13। इसका ये मतलब है कहने का, इसका कहने का ये मतलब है अगर आप यहां पे, अगर आप यहां से ट्रिपल नाइन में से 13 माइनस कर दोगे तो कितना आएगा आपके पास? 9 में से 3 गया 6, 986। तो 986 is the multiple of 17। 986 is the multiple of 17। इसको हम लोग बोल भी सकते हैं 17 इंटू 58, क्योंकि जब मैंने ट्रिपल नाइन को 17 से डिवाइड किया तो मेरा रिमाइंडर कितना है? 13। रिमाइंडर तो नाम से क्लियर है, जो रिमेनिंग पार्ट होता है। अगर आप रिमाइंडर को माइनस कर दोगे, अगर आप लोग रिमाइंडर को माइनस कर दोगे, आपने रिमाइंडर को अगर माइनस कर दिया तो क्या होगा? रिमाइंडर को माइनस करने के बाद हमारे पास क्या आएगा भाई? जो नंबर बचेगा वो एग्जैक्ट 17 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। सो 986 is the multiple of 17। But यार जो मेरे पास एपी है ना, इस एपी में सारे के सारे नंबर्स ना 17 के मल्टीपल से 4 ज्यादा हैं। ये भी 4 ज्यादा था, ये भी 4 ज्यादा है, ये भी 4 ज्यादा है, ये भी 4 ज्यादा है। तो लास्ट नंबर, लास्ट नंबर जो 17 के मल्टीपल से 4 ज्यादा होगा, 17 का मल्टीपल कौन सा होता है जरा बताओ? 17 का मल्टीपल कौन सा होता है? 986। 986 में प्लस 4 कर दो, 986 में प्लस 4 कर दो तो कितना आएगा जरा देखते हैं। चलते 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 986 प्लस 4, 986 प्लस 4, एक मिनट ना इसको क्लियरली लिखते हैं। This is 986 plus 4 which is 990। तो 990 इस एपी का लास्ट 3 डिजिट नंबर होगा।
इस एपी का लास्ट थ्री डिजिट नंबर क्या होगा? 990 होगा। इस एपी का पहला थ्री डिजिट नंबर कौन सा है? इस एपी का पहला थ्री डिजिट नंबर कौन सा है? 106। लास्ट थ्री डिजिट नंबर कौन सा आ रहा है? 990 आ रहा है। Are you getting my point? First three digit number कितना है? 106। लास्ट थ्री डिजिट नंबर कौन सा है? 990। अब यार एवरेज निकालना is not a big deal. मतलब अब तक तो मैंने पता कौन से कॉन्सेप्ट का यूज किया, एपी का, जो arithmetic progression होता है। और हम ये नहीं कह सकते कि सर आपने एपी कैसे यूज कर लिया, हमने तो अभी एपी पढ़ा नहीं, ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, एवरेज में कहां एपी पढ़ते हैं। एपी आप लोगों ने क्लास टेंथ में पढ़ लिया था, और किसी एपी का पहला थ्री डिजिट नंबर और लास्ट थ्री डिजिट नंबर निकालना is not a big deal, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। मैंने क्या देखा था, इन नंबर्स को मैंने देखा भाई ये नंबर्स हमारे पास 17 के मल्टीपल से 4 ज्यादा हैं, तो पहला नंबर कौन सा होता है जो 17 का मल्टीपल होता है और थ्री डिजिट नंबर हो, 17 इंटू सिक्स होता है 102, बट ये सारे नंबर 4 ज्यादा हैं तो मैंने भी इसमें प्लस फोर कर दिया, तो 17 इंटू सिक्स प्लस फोर। ऐसे ही मेरे पास लास्ट थ्री डिजिट नंबर जो 17 का मल्टीपल होता है, 17 इंटू फिफ्टी एट होता है 986, उसमें प्लस फोर किया तो कितना बन गया 990। This is our last three digit number of last three digit number of this AP. तो अब we have to find the average of all the three digit terms. तो first three digit term, last three digit term, ये भी तो एक एपी होगी ना, इसमें अगला टर्म आएगा फिर अगला टर्म आएगा। एपी के केस में एवरेज कितना होता है, first term plus last term by two. तो फर्स्ट टर्म 106 है, लास्ट टर्म 990 है, बाय टू करने में फील है। अगर मैं इनको ऐड करूंगा 990 प्लस 100, 1090 प्लस 6, तो 1096 बाय 2, तो ये हमारे पास कितना आएगा, 548 आएगा। ये हमारे पास कितना आएगा, 548 आएगा। Is it clear to everyone guys? Is it clear to everyone? क्या यहां तक की बातें आप लोगों को क्लियरली समझ में आ रही है? तो आई थिंक ये क्वेश्चन भी एवरेज के उस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड था कि यार एवरेज एपी के केस में एवरेज क्या होता है, first term plus last term by two. Average mixture alligation की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं और आप ये देखेंगे यार इस तरह के कॉन्सेप्ट्स मैंने ऑलरेडी वहां पर कवर किए हुए हैं, ठीक है। जो कॉन्सेप्ट मैंने डिस्कस किए हैं ना उनसे बाहर क्वेश्चन आ ही नहीं सकता, क्या ही बाहर आएगा अब ये बताओ ना, कुछ और थोड़ा ही आ जाएगा। इस क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन जब मैं अभी क्लास से पहले मतलब मैंने पीपीटी में डाला तो मुझे, और मैंने रीड किया, मैंने कहा देख लूं ना भाई सॉल्व कराना है अपने को भी, ठीक है, तो मुझे थोड़ी हंसी आ गई। मैंने कहा ये लिटरली ये कैट का क्वेश्चन है, लिटरली कैट का क्वेश्चन है। ये मैंने ऑलरेडी अपनी क्लास में कराया हुआ है यूट्यूब पर। आप लोगों को एक टॉपिक पता होगा क्या होता है, एलिगेशन। तभी तो एलिगेशन भी एवरेज के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक तरीका है। एलिगेशन भी जो है वो एवरेज के क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक तरीका है। अब क्या बोला जा रहा है, the average weight of students in a class increase by 600 gram when new some new students join the class.
ठीक है, मतलब पहले एवरेज कुछ भी था, ठीक है, तो एवरेज 600 ग्राम से हमारा इंक्रीज हो गया। अच्छा, 600 ग्राम को अगर केजी में कन्वर्ट करूं, 600 ग्राम को अगर मैं केजी में कन्वर्ट करता हूं तो कितना आएगा मेरे पास? 0.6 केजी आएगा। कितना आएगा? 0.6 केजी आएगा। ठीक है, हाँ। तो कुछ नए बच्चों के ज्वाइन करने के बाद हमारा एवरेज कितना हो गया? 0.6 केजी हो गया। Average weight of the new students is 3 kg more than the average weight of the original student. Let the average weight of the original students, let the average weight of the original student be A, उसको A मान लो। Average weight of the new students is 3 kg more than, तो न्यू स्टूडेंट्स, ये ओरिजिनल स्टूडेंट्स का है और ये न्यू स्टूडेंट्स का है, तो न्यू स्टूडेंट्स का एवरेज कितना है? A plus 3 kg, ये न्यू स्टूडेंट्स का एवरेज है। तो जब इन दोनों को मिला दिया जाता है, मतलब पुराने कुछ स्टूडेंट्स थे उसमें जब ये नए स्टूडेंट्स ज्वाइन कर लिए तो पूरी क्लास का जो एवरेज है वो 600 ग्राम से इंक्रीज हो गया। 600 ग्राम का मतलब होता है 0.6 केजी। तो जो नया एवरेज है ना हमारे पास कितना होगा? A plus 0.6 केजी। इनको ज्वाइन करने के बाद अब पूरी क्लास का एवरेज ये हो गया। पुराने बच्चों का एवरेज, ये हमारे पास पुराने बच्चों का एवरेज है, ये हमारे पास नए बच्चों का एवरेज है जो नए बच्चे हैं, और ये जब पुराने और नए बच्चे मिल जाते हैं तो पूरी क्लास का एवरेज ये हो जाता है। क्या एलिगेशन की फील नहीं आ रही? कुछ बच्चे पहले थे उनका एवरेज ए था, कुछ नए बच्चे आए जिनका एवरेज वेट पुराने वालों से 3 केजी ज्यादा था, तो उनका एवरेज वेट ये हो गया है प्लस थ्री। इन दोनों को मिलाने के बाद पूरी क्लास का एवरेज हो गया 600 ग्राम से इंक्रीज हो गया, तो A plus 0.6। Now cross multiplication, cross subtraction करना is not a big deal. Alligation लगाओ, आंसर पाओ, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस लो कितना आ रहा है। अच्छा, जो एलिगेशन की बेसिक रूल है कि यहां पर जो नंबर लिखा गया है वो इन दोनों के बीच का है क्या? बिल्कुल है। इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करो कितना आने लग रहा है? 2.4 आने लग रहा है। इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करो कितना आने लग रहा है? 0.6 आने लग रहा है। नाउ इनको रिड्यूस कर लो कितना आने लग रहा है? 4:1। 4:1 आने लग रहा है क्या? बिल्कुल आने लग रहा है। तो ओल्ड स्टूडेंट्स और न्यू स्टूडेंट्स का जो रेशो है ना वो 4:1 आने लग रहा है, और हमसे यही पूछा जा रहा था then the ratio of original students to the number of new students, original students to the number of new students is 4:1। 4:1 कौन से ऑप्शन में हमारे पास? ऑप्शन बी में है। कौन से ऑप्शन में हमारे पास? ऑप्शन बी में है। आई होप आप लोगों को ये बात भी बड़ी अच्छी तरह से क्लियरली समझ में आ गई होगी और मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी को कोई डाउट होगा, ठीक है। चलो, very nice guys, these are the two questions of averages. We have already covered two questions. मैंने बोला था एवरेज के ज्यादा क्वेश्चंस आए थे cat 2022 में, ठीक है। तो मुझे लग रहा है इसकी 2 या 3 वीडियोस और जाएंगी, क्योंकि मैं लेके चल रहा हूँ एक वीडियो में 2 क्वेश्चन लेके चलते हैं, ठीक है। थोड़ा सा ना आप लोग भी कंसंट्रेशन के साथ देख लेते हो और मेरे लिए भी आसानी रहती है शॉर्ट वीडियोस बनाना, ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर होगा, ठीक है। चलो जी, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day guys, bye.